अच्मक मया में भी के कि जितनी अच्छा आयगे हैं वर नम का स्वास्थभी कि और शाघ्यां हो भीक्षा और में और जितना जितनाा ततहीं कि अच्छेसे इन होती प्रसात स्टी ङुग और फैसे नदियां सूख रहे हैं 2016 की इस्थिति को आप देखें तो 2016 में तो पूरा का पूरा पानी की तरह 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 थी पूरे बुंदेल खड़ू है जिसकार हमारी मंदाक में ही वह सुखी भी थी यहां पर दर्दनों नदियां जो अमिरल थी जिए वह ने पहना बंद कर दिया और पर तो सूखा रहत तो मिला फिर लोगों को सूखे रहत की समस्या की सरकार की इतनी भी रहत हैं जिए वो तब आती है जब आदमी थोड़ा साथ ठीक ठाक हो जाता लेकिन जिस समय वह आपदा में होता है जिए उसे में रहत मिलती नहीं लेकिन अभी जो रहत आई भी जिए तो उस रहत में क्या लेकपाल के साथ जो अभी मैं गया था मानिकपूर छेत्र में मानिकपूर छेत्र में रानिपूर विदुरहा के लोगों ने जो बताया जिए बहुत धर्दनाक है बताये कि 12,000-13,000 रुपय का जो बन रहा है सुका रहत का जिए तो लेकपाल साहब उन है 12,000 का जिए दूसरे बाद जिन लोगों के वहां पर खेती कभी नहीं हुई उनके चेक पहले मिल गए और इनके जिनको खेती कर कांटी न्यू करन को चेकी भी आर्थ तक नहीं मिले अज़ो तो यह किसान क्रेट कार्ट से लोगों को फाइदा नहीं होता है किसान क्रेट क सब्सक्राइब करें जून के बाद जून के बाद पानी वर्सा जुलाई अगस्त में उससे अध उंदेलकंट की गिंडरी आप देख रहे हैं अभी उसके बाद अनाज आया नहीं सुका राहत का पैसा आया बैंक में उसे जमा किया और बैंक ने जाकर के उसके जो पुराना सब्सक्राइब करते हैं इतनी बड़ी धनली है आप आपसे बता है कि जो विदायक है जरूस पर एक असर पढ़ना चाहिए लेकिन जाती इतना ताम जाम है पूरा का पूरा जी वो कितना एफेक्ट करेंगे लेकिन आदमी यहां वोट देने के बाद भी रोता है और अत्मे वही लोग कुलना करके हैं अन्त में जाती समीकन के अधाद पर लीजिए यह सरकार में देखा जाए तो भाट्यपा में केंद में भाट्यपा वैठी भी है इस्टेट में पार्टियां वही है उन्हीं को चुनना है तो उसको उसको कही नहीं कर देना जाकर लिए लेकिन लोग दंदकों में वो करना है दूसरा बहुत बड़ा मुद्दा है मुंदेल खंड में यह जो कंपणिया बाहर से आई इन कंपणियों ने इतनी जमीन ख्रीद लिया चित्थकुट जनपत में यह आपका बरगण में और कांटिनेटल ग्लास फेक्टी उन्हें से पचासी म सवाल है उत्पादन हो नहीं रहा भूख मर भूखों भूखों से लोग परेशान है वहां पर लगते हैं उन किसानों की जमीने आपने अधित कर ली उत्पादन में नहीं हो रहा और उनमें प्रकार की याद तक कोई फेक्टी नहीं ले जी और दूसरी जीजे कि जहां पर जनियां थी जो पानी था उन सब को लोगों ने सुखाड़ा लावा और तो क्या माइग्रेशन लोगों के पास इंप्लॉइमेंट नहीं तो क्या माइग्रेशन हो रहा है बिल्कुल अंडर प्रसंट इस समय माइग्रेशन की इस्तिती है कि जो आप का 23 तारीक को चुना हू कर फॉनिये स्विन अब होगों जोगोचल के सूख careful तो इस माइग्रेशन से किसी स्पेश्शल मेरब किसी स्पेसिजिक पाटी को नुवसान हो रहा है वाई माइग्रेशन से कि alive तो एक को इस लीर नुटrement होगा कि मैं सबसे व्रान नुच्शान अगर देखेंगे तो वी儿 तो बेश्पी का उटर्ड माइड़ेट दुआ है तो ब्लैश्पी को सकता है तो उसको उसका हो जाए और थोड़ा भड़ा मैज्टेशन तो हर जात में है तो तो थोड़ा बहुत असर उनको ही पढ़ सकता है अब जो जाती या आधार पर जो दे रहे है गृए कर दूंद